Hello guys, welcome back to my channel. आज की सीरीज़ में हम स्टडी करेंगे HTML images को। सो गाइस करते हैं वीडियो को start. HTML images. So guys जो इमेजेस होती हैं हमारे वेब पेज का डिज़ाइन एंड अपीयरेंस इम्प्रूव करने के लिए होती हैं। हमारे पास इमेजेस को ऐड करने के लिए एक इमेज टैग होता है जिसकी हेल्प से हम वेब पेज के ऊपर इमेज को ऐड कर सकते हैं। एंड गाइज इमेज के बेसिकली टू एट्रीब्यूट्स हैं। फर्स्ट इज़ सोर्स, जो हमें पाथ डिफाइन करने में हेल्प करता है, एंड then आता है हमारा alternate attribute. So guys alternate attribute की हेल्प से हम ऑल्टरनेट टेक्स्ट प्रोवाइड कर सकते हैं इमेज के लिए। कई बार हमारे पास क्या होता है, स्लो कनेक्शन होता है इंटरनेट का, जिसकी वजह से इमेज प्रॉपर शो नहीं हो पाती है। सो, इसलिए हम ऑल्टरनेट टेक्स्ट प्रोवाइड करते हैं ताकि हमें उसकी जगह, इमेज की जगह एक ऑल्टरनेट टेक्स्ट शो हो, ताकि यूज़र को पता लग जाए भी ये यहाँ पे कौन सी इमेज थी। एंड then इसके बाद आता है हमारा सिंटेक्स। सो गाइज सिंटेक्स आप देख सकते हो, इमेज हमने टैग यूज़ किया and then source attribute use किया। सोर्स एट्रीब्यूट में हमने अपनी इमेज का पाथ डिफाइन करना है, कौन से फोल्डर में हमने सेव करके रखी हुई है जो फाइल हमने यूज़ करनी है। सो गाइज उसके बाद आता है हमारा ऑल्ट एट्रीब्यूट। ऑल्ट एट्रीब्यूट में हमने ऑल्टरनेट टेक्स्ट डिफाइन करना है हमारी इमेज के लिए। स्पेसिफाई करेंगे इमेज टैग को यहाँ पे, एंड then source में हम हमारी फ़ाइल का जो हमारी इमेज का लोकेशन है उसको कॉपी करेंगे वहाँ से, जहाँ पे भी हमने सेव करके रखी हुई है। एंड then मैंने यहाँ पे माउंटेन के नेम से डाउनलोड कर रखी है इमेज। सो इस इमेज को हम शो करवाएंगे। प्रॉपर्टीज़ में जाके हम इसके यूआरएल को कॉपी कर लेंगे, लोकेशन को, एंड कॉपी कर लिया है, एंड then इसको क्लोज़ करके सोर्स में पेस्ट कर देंगे। And then guys backward slash के बाद हम इसमें हमारी इमेज का नेम स्पेसिफाई करेंगे mountain dot J P G. And then इसको कंट्रोल प्लस एस करके ओपन इन browser करेंगे एंड then इसकी आउटपुट हम देखेंगे क्या आती है। सो गाइज जो हमारी इमेज का साइज़ है वो बहुत बड़ा है, इसलिए यहाँ पे हमें स्क्रॉल बार्स शो हो रहे हैं horizontally and vertically. So guys इस स्टेज को हमें फ़िट करना है हमारी विंडो के ऊपर। अगर हमारी जो इमेज है उसको फ़िट करवाना चाहते हैं, सो हम यहाँ पे width hundred percent and height hundred percent ले लेंगे। सो गाइस इसका ये मतलब है कि जितनी हमारी विंडो है शो हो रही है उसके अकॉर्डिंग हमारी इमेज कवर कर ले उसको। एंड गाइस देख पा रहे हो इसकी आउटपुट, जितनी हमारी विंडो है उतनी ही इमेज हमें शो हो रही है, फिट हो चुकी है हमारी इमेज। सो गाइस ऐसे ही आप इसकी जगह हम एक और इमेज लेंगे, ऐड करेंगे। यहाँ पे हम लैपटॉप के नेम से ये इमेज को कॉपी कर लेते हैं, इसकी यूआरएल को, एंड देन इसको जहाँ पे हमने माउंटेन के नेम से ये स्पेसिफाई किया था, इसकी सभी की जगह हम उसका यूआरएल पेस्ट कर देंगे। एंड देन जो हमारी फ़ाइल का नेम था वो था laptop dot J P G. And then इसको सेव करेंगे and then open in browser, यहाँ पे रिफ़्रेश करेंगे। सो गाइस देख पा रहे हो हमारी इमेज का साइज़ छोटा था तो जितना साइज़ था उतना हमें डिस्प्ले हुआ। एंड अगर आप इसको अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज करना चाहते हो तो आप विड्थ हाइट इसकी चेंज कर सकते हो। यहाँ पे हम यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ले लेंगे एंड देन जो हमारी हाइट है वो भी हम हंड्रेड परसेंट ही ले लेंगे ताकि ये फिट कर ले विंडो को। एंड इसको सेव करके हम इसके आउटपुट देखेंगे एंड देन इसको रिफ़्रेश करेंगे तो आप देख पा रहे हो इसने विंडो के अकॉर्डिंग अपना साइज़ एडजस्ट कर लिया है। सो गाइज़ ऐसे ही आप और भी वैल्यूज़ स्पेसिफाई कर सकते हो। यहाँ पे मैं सेवेंटी लेके देख लेती हूँ एंड हाइट में एट्टी लेके देख लेते हैं। तो इसको सेव करके एंड देन इसकी आउटपुट देखते हैं क्या आती है। सो, ये इसकी रेजोल्यूशन हो गई है। सो, ऐसे गाइज़ आप अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग इसको चेंज कर सकते हो। सो गाइज़ ऐसे ही हमारे पास एक ऑल्टरनेट एट्रीब्यूट होता है जिसकी हेल्प से आप एक टेक्स्ट प्रोवाइड कर सकते हो अपनी इमेज के लिए। सो, यहाँ पे हम ऑल्ट एट्रीब्यूट लेंगे एंड देन यहाँ पे कोई भी चीज़ स्पेसिफाई कर सकते हो। जैसे हमारी लैपटॉप नेम से है तो हम लैपटॉप इमेज लिख देते हैं ताकि यूज़र को पता लग जाए जब भी स्लो कनेक्शन हो कि ये लैपटॉप इमेज है। सो, इसको हम कंट्रोल प्लस एस करेंगे एंड देन यहाँ पे आउटपुट देखेंगे क्योंकि ये हमें अभी तो नहीं शो होगी, जब कनेक्शन स्लो होगा, जब ये इमेज नहीं शो होगी तब हमें ये टेक्स्ट शो होगा इसकी इमेज की जगह। सो गाइज आई होप आपको समझ आया होगा।
सो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको मेरी वीडियोस अच्छी लग रही होंगी। तब तक के लिए आप लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको फर्दर नोटिफिकेशन मिले। And thank you for watching the video.